आज के सेशन में हम फिसक्क का टोपिक ग्राविटेशन डिसक्स करेंगे ग्राविटी या ग्रेविडेशन शायर अभी तक ये वर्ड आप अपने प्राव्मिरी ग्रासल से और इस लेबल तक पढ़ते आ रहे होंगे और आपने अभी तक ग्राविटी को समझा होगा वो होगा that is a kind of force which attracts all the object towards the earth But let me tell you कि gravity ये नहीं है जो definition आप अभी तक पढ़ते आए हैं नहीं इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं कहना चाह रही हूँ कि जो definition अभी तक आपने पढ़ी है वो गलत है एक्चल में जो gravity की मैं बात कर रही हूँ वो है gravity of the earth या gravitational force of the earth जो अभी तक आप लोग पढ़ रहे थे या जो अभी तक आपको मालूम है But I am talking about complete gravitational force अभी complete gravitational force क्या है और अगर ये अर्थ की बात मैं करना करूं और मैं जैसकर से बोल रही हूँ कि वो उतनी ही नहीं है जितना भी तक आप लोग समझ रहे हैं तो इसके beyond भी gravity जो है बहुत कुछ है तो आज की वीडियो में हम initially gravitation, gravitational force या gravity के बारे में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो हम पार्थ करने वाले हैं gravitation की ग्राविटेशन यह है हमारा आज को टॉपिक जो हम आज के वीडियो में सीखेंगे तो फुर्ट ग्राविटेशन है क्या जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि न्यूटन ने एक लौ दिया न्यूटन ने ही यह बताया कि कभी वो किसी एक आपल ट्री के नीचे बैठे हुए थे और एक आपल गिरा और उनको अचानत से खयाल आया और वहने बहुत सारे लौज बना दिये लेकिन क्या आपको लगता है कि जो काम न्यूटन ने किया वह रियली में इतना आसान था जितना आसान हमें सुनाई देता है यह जितना आसान हम imagine करते हैं कभी-कभी मज़ाग में यह भी कहा जाता है कि काश हम भी classroom को छोड़ कर और एक opportunity के नीचे बैठ जाएं तो हम भी essay laws discover कर सकते हैं लेकिन नहीं यह बिलकुल भी इतना आसान नहीं है क्योंकि जब आपको इन concepts को पढ़ने और समझने में इतनी मुश्किल हो रही है तो just imagine कि जिसने इन laws को बनाया theories दी, research किया और finally यह कैसे conclusion तक लेकर आपाए जिने हम universal laws कहते हैं universal laws means a laws which are acceptable by everyone या जो पूरे universe पर apply होते हैं तो undoubtedly वो इतने easy नहीं है तो Newton ने बताया कि Earth जो है वो एक force से सभी objects को अपनी तरफ attract करती है यह चीज उन्होंने वो आपल को देखकर ही undoubtedly सोची थी जब वो पेर के नीचे बैटने हुए थे किसी apple tree के नीचे और एक apple उपर से गिरा तो उन्होंने इमाजिन किया उन्होंने सोचा, he just thought that why that apple is only falling down जब पेर से वो apple detached हुआ तो वो हमेशा नीचे ही क्यों गिरता है तो उपर क्यों नहीं जाता है कुछ ऐसे ही खयाला, कुछ ऐसे ही विचार उनके मन में जो थे वो developed हुए and then finally उन्होंने जब research किया theories developed की then we got the universal law of gravitation तो gravitation जो chapter है physics का class 9 में हम यही पढ़ने वाले हैं तो सबसे important जो चीज बहाँ पर discuss की गई है वो है universal law of gravitation तो यह universal law of gravitation क्या कहती है तो पहले इसका statement देख लीजिए उसके बाद मैं आपको समझाओंगी कि actual में यह law क्या है और मैंने जैसा कि पहले mention किया था कि अभी तक आपने जो भी gravity के बारे में definition पड़ी है यह उससे बहुत different है शाहर आपने सोचा भी नहीं होगा कि यह चीज आक्चुन में gravitation कहलाती है तो have a look to the definition Here is the universal law of gravitation तो देखते हैं कि यह law basically क्या करती है तो it states that every object in the universe देखिए यह जो law है यह state करती है कि every object, every object in the universe यानि जो whole universe present है ठीके उसका हर object attracts every other object with our force अगर कोई भी दो objects इस universe के हम ले ले कोई भी दो objects I am talking about the whole universe वो कुछ भी हो सकते हैं I am not talking about only the bodies, the objects which are present on the earth but the law says objects present in the whole universe पूरे universe के आप कोई भी तो objects को ले लीजी उन दोनों objects के बीच में एक force of attraction होता है तो यहां पर जो force है उसका जो that is proportional to the product of their masses किसके पास इसके जो दो objects हैं उनके बीच में जिनके बीच में force applied हो रहा है and inversely proportional to the square of distance between them और यह जो force है यह inversely proportional होती है किसके उन दोनों objects के बीच में जो distance है उसके तो यह चीज़ निकल के आती है यानि यह जो statement है यह कहना चाहता है कि जो force है force को हम आप से represent करते हैं तो जो यह force है यह directly proportional है किसके M1, M2 के M1 और M2 क्या है? M1 और M2 वो दोनों objects का mask है जिसके बीच में यह force of attraction act करता है देखिए जहां लगना है that is universal law of gravitation तो यह force हर को और दो objects जो भी इस पुरे universal present है कोई भी दो objects आप ले जीजिए उनके बीच में यह force of attraction होता है ठीक है? So this is directly proportional to the product of the masses of these two objects and this force is also inversely proportional to the square of the distance between them तो inversely proportional आपनों जानते हैं तो यह force है यह inversely proportional होती है किसके इन दोनों जो objects यहाँ पर भी रखते हैं उसके बीचार्वी दिस्टेंस है अगर हम उसे आप से रिप्रेजेंट करें तो उसके square के inversely proportional होता है आप देख सकते हैं सपोस कीजिए यह कोई object है A यह कोई object है B मान दीजिए मैंने इसका mass ले लिया M1 और इसका mass ले लिया M2 and these two objects are separated at a distance R तो यह force है यह क्या है डारेकली proportional है इन दोनों के product के और inversely proportional होती है इन दोनों के बीच का अगर distance R है तो उसके inversely proportional होती है यह law किसने दिया इस law is given by Newton again a big name in the field of science this law is given by Newton तो बहुत important law है repeatedly मैं जब भी वीडियो आपके साथ share 30 हूँ तो I am just telling you this thing that few of the scientists are there बिना उनके तो हम कुछ subjects को बिलकुल imagine भी नहीं कर सकते out of which one is again Newton तो Newton के ही laws हम दे वन से physics में पढ़ते आ रहे हैं and again this law is also given by Newton तो यह चीज इन्होंने बताई तो simple सी चीज है क्या आपको ध्यान लखना है मैं जैसे सब पूस करिए मैं कहते हूं कि एक मिरे पास ही marker है और एक ही tester है यह दोनों objects भी इसी universe पर present है इसी universe का part है तो आप करेंगे कि क्या इन दोनों के बीच में भी force of attraction है तो yes yes the force of attraction this force of attraction which is mentioned here is also present in between these two objects as well यानि इन दोनों के बीच में भी यह force of attraction present है ठीक है वो force of attraction कम या जादा होगा कैसे होगा वो हभी हम जब इसका derivation करेंगे तो सीखेंगे तो इस जो force of attraction इन दोनों objects के बीच में है वो कैसा है directly proportional to the masses यानि जो mass is marker का है जो mass is dust का है अगर मैं इन दोनों के mass को product कर दूँ तो I will get the force तो जो स्का magnitude है वो क्या होगा directly proportional होगा और किस distance पर ही place किये रहे है उसके square के inversely proportional होगी ये force तो ये law कहलाता है universal law of gravitation which I am repeating again is applicable for all the two objects कोई भी आप दो objects ले लिजे पूरे universe में made by a terrestrial body कोई celestial body हो heavenly body हो कोई भी हो हर दो अबजेक्स के बीच में ये force of attraction होगा ही होगा और ये law कहलाती है universal law of gravitation given by Newton ठीक है तो चलिए आप इसका derivation देख लेते हैं तो ये statement ये दो चीज़े मैं आपको बताएं किसके directly proportional है और किसके inversely proportional है तो अब हम क्या अगर देवाले हैं इन्ही दोनों चीज़ों को हम combine कर देते हैं ये अब हमको क्या होगा हुआ अगर मैं इसके और क्या देख लिए तो अगर मैं इसका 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 बनिखेट है equation number one or two color में combine कर दूंगी तो यह आ जाता है that m is proportional to m1, m2 upon r square now you all know very well that whenever we are to remove the sign of proportional we give a constant there we write a constant there तो इसका मतलब क्या हो जाएगा that m is equals to g m1, m2 upon r square यहां पर जो हमे constant ले लेते हैं वो constant को हम लिखेंगे capital G से proportional का sign अमेशा equally sign to convert होता है along with the proportionality constant तो यहां पर constant आता है हमारा capital G और फिल m1, m2 as it is upon r square where g is known as gravitational constant यहां पर जो मैंने यह जी लिखा है यह कहलाता है gravitational constant यह फिर universal gravitational constant भी हम इसको कह सकते हैं we can also call it universal gravitational constant universal क्यों यूश करता है यहां पर वर्ड? because this gravitational constant is used in the universal law of gravitation तो अब देखिए यहां से हम carefully अगर देखेंगा हम जान सकते हैं कि कोई भी force जो है कोई जो objects के बीच में वो actually किस पर depend करेगी दोनों object के masses पर जैसे जैसे mass बढ़ेगा किसी भी एक object का force बढ़ता जाएगा but it is inversely proportional to the square of the distance between them तो जैसे जैसे distance बढ़ेगा वो force of attraction कब होता जाएगा लेके साथ ही साथ यह G पर भी depend करता है which is known as the gravitational constant क्योंकि यह constant है तो इसकी value कहीं पर भी change नहीं होगी and it will remain as it is चीक है तो यह derivation निकल के आता है universal law of gravitation का which gives you that N is equal to capital G M1 M2 upon R square known as the universal law of gravitation I hope now it is easy for you to learn the definition and to derive this formula okay moving ahead to the next thing so now it's time to look for the SI unit of G जो G है जो limitation constant हमारा निकला है इसकी SI unit क्या होगी तो अभी आपने देखा था कि जो हम फोर्स निकालते हैं तो क्या आता है capital G M1 M2 upon R square अब इसी formula से अगर मुझे capital G की value निकालनी होगी तो वो क्या हो जाएगी that will be G is equal to R square upon M1 M2 अब हमें क्या करना है G की SI unit को निकालना है तो हम क्या तरहेगी अब आप बताएगे मुझे force आता है हमका G की value लोगो calculate करेंगे तो force की unit क्या होती है Newton Everybody knows this R R represents the distance तो distance की unit क्या होती है meter और क्यूंकि हमने distance का square पिया हुआ है it means it will give you meter square divided by mask है तो mask की SI unit क्या होती है kilogram दोनों ही masses है तो I can write it kilogram square यानि जो SI unit IE constant gravitation constant G की वो क्या हो जाएगी वो हो जाएगी Newton meter square per kilogram square या पर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं Newton meter square kilogram minus 2 this is the SI unit of the gravitational constant और the universal gravitational constant G तो अगर आपको याद नहीं है कि क्या रहती है उसकी unit आप याद करना भूल जाते हैं तो it's very simple मुश्किल से मुश्किल 5 seconds लगते हैं आप इसका formula put करें और easily आप इसकी unit को पता कर सकते हैं बस आपको method पता होना चाहिए that is very important so this is how you can get the SI unit of the gravitational constant G चली अब दिखते हैं कि इस gravitational constant क्योंकि ये constant है तो इसकी value होती क्या है so I was I'm telling you about the gravitational constant की उसकी value क्या होगी तो इसकी जो value है ये derive की थी एक और scientist रहे हैं जिनका नाम है Henry Cavendish उर्होंने ये value derive की थी his name is Henry Cavendish and by the method of torsion experiment करके by some torsion experiment आप आगे सीथे क्लास में से पढ़ेंगे उर्होंने इस constant की value derive की which comes out to be 6.673 into 10 to the power minus 11 तो minus 11 से आप imagine कर सकते हैं कि जो constant है उसकी value कितनी छोटी है okay that is the reason too many of the concepts या हम कहें कोई भी object जो है वो एक दूस्यों को बिल्कुल magnet की तरह क्यों नहीं कर लेता है क्योंकि जो हम force calculate करते हैं उसमें इस gravitation constant का भी ये बहुत बड़ा रोल है तो the value was given by Henry Cavendish and by some caution experiment he gave this value we derived it experimentally the value comes out to be 6.673 into 10 to the power minus 11 so constant है हमेशा use किया जाएगा universally accepted अब यहां पर कुछ points आते हैं जो बहुत important है आप लोगों को जाना तो उनको एक एक करके देश लेते हैं so here are the few key points about the gravitational the universal law of gravitation or the gravitational constant to which I have given a name knowledge desk तो कुछ knowledge से related यहां पर कुछ knowledge से related यहां पर एक desk है कुछ points है जो आपके लिए जानना बहुत important है the first one is law is applicable to all the objects whether big or small, celestial or terrestrial यही चीज़ से मैंने भी starting किया था मैंने आपको बताया भी था कि जो यह universal law है gravitation का कोई भी object हो कितना भी बड़ा हो छोटा हो, heavenly हो, terrestrial हो celestial हो यानि जमीन पर रहने वाला, आस्मान में रहने वाला heaven में रहने वाला कहीं का भी कोई भी object हो छोटा हो या बड़ा हो हर कोई दो objects के बीच में यह law applicable होगा ही second point G remains constant no better whatever the conditions are यानि G जो हमने अभी gravitational constant की value जानी थी वह हमेशा वही रहने वाली है उसमें कोई change नहीं आएगा चाहे, चाहे, चाहे conditions कुछ भी हो कितनी भी change हो जाए but it will remain constant third point कहता है the gravitational force is weak due to the small value of G अगर हम gravitational force की path करें तो weak हो जाता है किस की वज़े से? G की value की वज़े से क्योंकि अभी हम में देखा था यह जाना था that the value of G is very very small next point कहता है as the gravitational force between the two objects is inversely proportional to the square of the distance between them तो इस law को inverse square law के नाम से भी जाना जाता है कौन सी law को जहां पर की gravitational force है वो inversely proportional है किसके square of the distance between them तो इसको हम कहीं कहीं इस पार्ट को हम inverse square law के नाम से भी जानते हैं तो यह कुछ key points है about the gravitational law or the universal law of gravitation and the constant G अब जान लेते हैं कि यह law exactly इस law का कहा कहा पर effect होता है या इसका importance क्या है है Here is the importance of the gravitational law एसी कौन कौन से चीज़े हैं जहां पर हम जान सकते हैं कि जो यह gravitational law है या universal law of gravitation वो हमारे life में एक important role ले करता है एसी बहुत से चीज़े हैं एसे बहुत से जगे हैं एसे बहुत से experiences हैं जो हम और आप daily feel करते हैं देखते हैं जानते हैं सुनते हैं लेकि हमें मालूमी नहीं था अभी तक कि यह सब कुछ यह law की वजह से हो रहा है चले, have a look The first one is Motion of planets around the sun सब ने पढ़ा है primary classes में कि sun के around जो planets का movement है वो motion या movement continue होता ही रहता है तो किसकी वजह से होता है तो that is only because of this force या gravitational force या फिर जो अभी अभी law आपने पढ़ा है Secondly, जो stability provide होती है solar system को वो भी इसी force की मुझे से है Motion and moon cast earth के around that is also because of this Earth का जो atmosphere है उसको भी इसी force में गुल्ड करके रखा है अगर यह force accent हो जाएगी तो आप imagine करिए कि जो यह atmosphere है या तो वह आके अब पर मिल जाएगा या कहीं हवा में चला जाएगा और अगर atmosphere present नहीं होगा तो biologically क्या-क्या changes आएगे या फिर climate में क्या-क्या changes होंगे यह चीज़े आप imagine करिए Rain drops और snow falls जो होता है Earth पर that is also because of this force present and उसके अलावा जो types आते हैं C में वो सबका reason भी यही force of attraction है इसके अलावा बहुत सारे और गी reasons हैं फिर पिलेंगे नेक्स वीडियो में continue करेंगे इसी chapter gravitation को और भी बहुत सारे चीज़ें अभी इसमें बाकी है चैनल के साथ जुड़े लगिए like, share, subscribe करना बिल्कुल मत बूलिए और जितने interest के साथ मैंने आप कोई चीज़े समझाएगे उतने ही interest के साथ आप इसको पढ़िए and I am quite sure कि मेरा वीडियो में ये देखने के बार आप gravitation से related कोई भी question का answer बहुत easily कर पाएगे so stay tuned with Empower Tutoring do not forget to like, share and subscribe see you in the next video till then have a nice time enjoy learning click below to subscribe and watch more videos you